तीसरा, दूसरा देखते हैं एट के सेकेंड नंबर are to बराबर एक रिलेशन दिया एक्स वाई के ऑर्डर पेयर के फॉर्म में, जहाँ कह रहा है एक्स वाई के पिता है। एक्स जो है वाई के पिता है, इसके लिए हमें चेक करना है। X is the father of Y, X जो है वाई का पिता है, इसके लिए चेक करना है। तो एक काम करते हैं, मान लेते हैं कि माना माना एक्स वाई जेड तीन एक ही नगर के, एक ही नगर के वासी हैं, वासी है या निवासी हैं, है ना। और यहाँ पे ये भी लिख देते हैं कि X Y Z belongs to A. पहले ही हमको निर्धारित कर देना होगा, ये ऊपर ही दिखा देना होगा, तब आगे हम लोग बढ़ेंगे, ठीक है। चलिए पहला लिखते हैं फॉर रिफ्लेक्सिव। रिफ्लेक्सिव की बात करते हैं, रिफ्लेक्सिव, ठीक है, रिफ्लेक्सिव की बात करते हैं। तो रिफ्लेक्सिव के लिए यहाँ पे देखिए, इस यहाँ पे क्या रिलेशन दिखा रहा है कि एक्स वाई क्या पिता है। तो क्या आप यहाँ कह सकते हैं कि X comma X belongs to R two, X comma X belongs to R two, ये होगा ही नहीं। क्यों नहीं होगा? क्योंकि देखिए यहाँ एक्स, एक्स का पिता हो सकता है, पिता नहीं हो सकता है ना, नहीं हो सकता है। कोई कहे कि मैं अपने आप में खुद का बाप हूं तो ऐसा हो सकता है? उसका पिता तो कोई दूसरा होगा ना जी, तो ये पॉसिबल ही नहीं है। इसलिए आर टू जो है, R two is not reflexive, या रिफ्लेक्सिव नहीं होगा। दूसरी बात आती है सिमेट्रिक की, for symmetric, for symmetric, symmetric की बात करते हैं। तो सिमेट्रिक यहाँ पे देखिए आपके ऊपर दिया है X comma Y belongs to R two, belongs to R two, यानी कि इसका मतलब क्या हुआ कि एक्स जो है ना वाई के पिता है, एक्स जो है वाई के पिता है। तो क्या आप इसको ऐसे लिख सकते हैं वाई एक्स का पिता है? नहीं हो सकता ना, वाई एक्स के पुत्र हैं, पिता तो हो ही नहीं सकता, पुत्र है, है ना जी। यानी कहने का मतलब यह हुआ कि यहाँ पे इसका मतलब यह हुआ कि y comma x not belongs to R two, ये मिलेगा ही नहीं जी, ये तो पुत्र हो जाएगा, पिता थोड़े होगा, इसलिए R two is not symmetric, not symmetric या सिमेट्रिक नहीं है, ठीक है। चलिए तीसरा लेते हैं, for transitive, for transitive, transitive की बात आती है तो ट्रांजिटिव में देखिए क्या लेते हैं, X comma Y belongs to R two and Y comma Z belongs to R two, यानी इन दोनों का मतलब यह हुआ कि एक्स जो होगा, एक्स वाई के पिता है, वाई के पिता है, और वाई जो है वाई जेड के पिता है, जेड के पिता है, समझ जाइए। तो क्या होगा जी यहाँ पे आगे, यहाँ पे अब देखा जाए तो एक्स जेड का दादा ना हो जाएगा जी, एक्स जेड के दादा। देखिए मान लीजिए आप अपने घर में ही देख लो, आप यहाँ देखिए ये एक्स मान लेते हैं कि ये आपके पिता है और ये वाई आप है, तो यहाँ पे देखिए एक्स वाई के पिता है, यानी कि आपके पिता एक्स है, ठीक है, समझो यहाँ से। और फिर कह रहा है वाई यानी कि आप जेड के पिता है, यानी कि ये आपका बेटा है, तो आपके बेटा और आपके पिता में क्या संबंध है, तो आपका, आपके पिता जो होंगे आपके बेटे के दादा हुए, यहाँ पे दादा हुए ना जी। That means यहाँ पे ऐसे लिख सकते हैं कि एक्स जेड का, जेड के दादा हैं, ठीक है, यानी जेड पोता हुआ, जो पोता हुआ तो ये मिलेगा जी, नहीं मिलेगा ना। X Z not belongs to R two, क्योंकि are to में दिखाया जा रहा है कि वो पिता का रिलेशन दिखा रहा है या तो दादा आ जा रहा है, that means इसलिए R two is not transitive, R two is not transitive. समझ गए। Question number.